हेलो डियर स्टूडेंट्स, सभी को नमस्कार। एक और प्रैक्टिस सेट में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हम आप लोग के बीच डेली ही प्रैक्टिस सेट लेके आते हैं। सो आज का प्रैक्टिस सेट आठ डिस्कस करने वाले हैं, मतलब वन से लेके बात करेंगे सेवन तक जरूर देख लीजिएगा, ये भी काफी एक महत्वपूर्ण होगा। आज का मैक्सिमम हम क्वेश्चन साइंस का लिए हैं यहाँ पे, मैक्सिमम का पूरा ही क्वेश्चन और डायग्राम से समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पे। सो पीडीएफ हम टेलीग्राम पे कल भी नहीं शेयर कर पाए, आज होगा तो हम कर देंगे यहाँ पे। सो टेलीग्राम पे पीडीएफ शेयर कर देंगे, Madhubani study centre करके टेलीग्राम चैनल होगा, सर्च कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा यहाँ पे, ठीक है। बाकी जीएस का क्लास के लिए इस ऐप को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, mission GK GS. यहाँ पे किसी भी एग्जाम का तैयारी करते हैं, हर वो एग्जाम में जीके और जीएस से क्वेश्चन तो पूछा ही जाता है, चाहे वो टेक्निकली हो चाहे वो नॉन टेक्निकली एग्जाम हो, हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। सो पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, काफी अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे और बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। मनुष्य के जो मेरुदंड में कितनी जोड़ी तांत्रिक निकलते हैं यहाँ पे। अच्छा, ये जो बैकबोन देखते हैं ना, इनको इनको बैकबोन बोलते हैं, ठीक है। अब इसी में पूछ रहे हैं कितने जोड़ी तांत्रिक निकलते हैं यहाँ पे, इकतीस निकलता है, फोर्टी, थर्टी या फिफ्टी। हालांकि आंसर क्या हो जाएगा, थर्टी वन हो जाएगा, एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम आपको थोड़ा सा डायग्राम से समझाने की कोशिश, और इनको ही हम बोलते हैं कैसे यहाँ पे मेरुदंड या बैकबोन आप बोल दीजिए, जो कि गैस अप से लेकर लो तक कनेक्ट होता है। सबका नाम करना, जैसे सर्वाइकल दिया गया यहाँ पे, थोरेसिक यहाँ पे, लुम्बर यहाँ पे, सबका अलग अलग नाम दिया गया यहाँ पे। सो क्वेश्चन नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं टू क्वेश्चन देखिए, लाल रक्त कणिकाएं कहाँ उत्पन्न होती है, रेड ब्लड सेल कहाँ पे उत्पन्न होती है यहाँ पे, है ना। अब इस चीज को हम समझाने के लिए ना एक डायग्राम के यूज किए, अगर हम आपको दिखाने की कोशिश करें तो गाइस ये है कुछ डायग्राम जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। आ, ये है बॉन, और यहाँ पे देख सकते हैं बॉन को थोड़ा और जूमिंग करते हैं तो यहाँ पे देखते हैं गाइस बॉन मेरो, और बॉन मेरो को थोड़ा और जूमिंग करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइस ब्लड का फॉर्मिंग होता है, फॉर्मिंग ब्लड सेल का यहाँ पे, है ना। अब लाल रक्त का, लाल रक्त कणिकाएं कहाँ उत्पन्न होती है यहाँ पे, ब्लड सेल कहाँ पे उत्पन्न होती है, बॉन मेरो में होती है। और बॉन मेरो को हिंदी में अस्थि मज्जा बोलते हैं। ऑप्शन में जहां भी होगा उनको टिक लगा लेंगे यहाँ पे। लीवर में होती है क्या? जी नहीं, लीवर में तो नहीं होती है यहाँ पे, अभी जस्ट देखे थे। किडनी में भी नहीं होती है यहाँ पे। पेट में बात करने वाले पेट में भी नहीं होती है, अस्थि मज्जा हो जाएगी, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, है ना, बोन मेरो में होती है यहाँ पे। क्वेश्चन नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, रातों के समय में खुले में आकाश तारे टिमटिमाने को किससे समझाया जा सकता है यहाँ पे। अब जैसे ये तारे टिमटिमाता है ना, उसको हम किससे समझाते हैं यहाँ पे, तो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट से समझाते हैं यहाँ पे, जिनको हम प्रकाश का अपवर्तन बोलते हैं। ऑप्शन में देखिए यहाँ पे, ऑप्शन ए में देखिए प्रकाश का अपवर्तन ऑप्शन ए में ही है, प्रकाश का परावर्तन तो होगा नहीं, प्रकाश का ध्रुवीकरण भी हो जाएगा एंड डी भी नहीं हो जाएगा, एक करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रकाश का अपवर्तन हो जाएगा यहाँ पे। अच्छा, इस चीज को समझाने के लिए ना कुछ पॉइंट यहाँ पे मेंशन किया, थोड़ा सा अगर हम आपको दिखाएं यहाँ पे, तो प्रकाश का अपवर्तन का कारण रात के समय में खुले में आकाश तारे का टिमटिमाते हुए प्रतीत होता है, क्योंकि वायुमंडल में वायु का विभिन्न घनत्व वाली विभिन्न परतें पाई जाती है, जबकि तारे से प्रकाश चलता है यहाँ पे और उसका विभिन्न परतों लगातार अपवर्तन होता रहता है यहाँ पे। नो ये समझाने के लिए मैंने मेंशन किया ताकि कभी कभी आपको जब इनको रिवीजन करने के लिए आपको ईजी हो। फोर्थ क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, वह ताप बिंदु जिस पर ठोस, द्रव, गैस मतलब ठोस मतलब सॉलिड हो गया यहाँ पे, द्रव मतलब लिक्विड, गैस मतलब गैस हो गया, अवस्था में एक साथ रह सकती है, वो कहलाती है यहाँ पे। अब मान लीजिए इस डायग्राम, इसे समझाने के लिए मैंने डायग्राम को मेंशन किया यहाँ पे, ये हो गया सॉलिड, ठीक है, और ये हो गया लिक्विड हो गया यहाँ पे, और ये हो गया गैस यहाँ पे। अब कौन ऐसा पॉइंट है जहाँ पे तीनों एक साथ रह सकता है, तो ये जो देख रहे हैं गैस, ये पॉइंट, इनको हम ट्रिपल पॉइंट बोलते हैं। यहाँ पे आपको तीनों मुलाकात हो जाएगी यहाँ पे, है ना। सो क्वथनांक बोलते हैं क्या है? जी नहीं, क्वथनांक तो नहीं बोलेंगे यहाँ पे, है ना, जिनको हम बॉइलिंग पॉइंट बोलते हैं, जी नहीं यहाँ पे। मेल्टिंग पॉइंट मतलब गलनांक, ये भी नहीं हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। हिमांक, ये भी नहीं हो जाएगा यहाँ पे। त्रिक बिंदु जिनको हम ट्रिपल पॉइंट बोलते हैं, बिल्कुल डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। क्वेश्चन नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग बात करने वाले, अच्छा यही पॉइंट यहाँ पे मेंशन किया, वह ताप बिंदु जिस पर ठोस, द्रव, गैस तीनों अवस्था में एक साथ रह सकते हैं, उसे हम त्रिक बिंदु कहते हैं यहाँ पे। क्वेश्चन नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग बात करने वाले गए फाइव क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, यदि एक पंख, पंख या आप पंख की जगह आप स्टील ले लो यहाँ पे, ठीक है, स्टील, एक रबर का गेंद ले लो, ठीक है, और एक लकड़ी का गेंद का निर्वात में एक समान ऊंचाई पे स्वतंत्रता पूर्वक एक साथ गिरे तो क्या होता। तो उस चीज को समझाने के लिए मैंने इस डायग्राम को यहाँ पे मेंशन किया। अब मान लीजिए जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, ये है स्टील का बॉल, ठीक है, जिनको पंख लिखा था यहाँ पे, रबर का गेंद, वुड का गेंद, है ना। अब ये है ना गैस, जैसे कि ये है एयर में यहाँ पे, ठीक है, और देखिए यहाँ पे मैं यहाँ पे मेंशन भी किया गया, यहाँ पे एयर है और ये वैक्यूम है, निर्वात इसको बोलते हैं यहाँ पे। अब अगर हम इनको गिराएंगे ना मान लीजिए, तो यहाँ पे क्या हुआ, स्टील का गेंद पहले गिरा क्योंकि यहाँ पे ग्रेविटी वगैरह लग रहा है यहाँ पे, ठीक है, फिर रबर, फिर लकड़ी का गेंद यहाँ पे, लेकिन इसमें ग्रेविटी वगैरह सब के सब जीरो है, कुछ भी काम नहीं कर रहा है वैक्यूम में, तो तीनों एक साथ ही गिरेगा यहाँ पे। तो ऑप्शन में तीनों एक साथ जहाँ होगा टिक लगा के चले आएंगे यहाँ पे। ऑप्शन ए में देखिए पंख सबसे पहले जमीन पे पहुंचेगी क्या, जी नहीं यहाँ पे, है ना, ऑप्शन ए कट गया इसी तरह यहाँ पे। ऑप्शन बी था यहाँ पे, रबर का गेंद सबसे पहले जमीन पे पहुंच जाएगी क्या, जी नहीं, कर जाएगा। लकड़ी गेंद सबसे पहले जमीन पे पहुंचेगी क्या, जी नहीं यहाँ पे, मतलब ए बी सी तो तीनों नहीं होगा, बचा क्या डी, तीनों एक साथ जमीन पे पहुंचेगी क्या, बिल्कुल डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। क्वेश्चन नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं, अच्छा जो बात समझाए हैं यही बात यहाँ पे मेंशन किया है पे। क्वेश्चन फाइव देखें पे, प्रतिध्वनि किसके कारण से सुनी जाती है? पे इको जानते हैं, जब नया नया घर बनते हैं तो हेलो हेलो हेलो, तो वो इको आपको सुनाई देगा यहाँ पे, है ना। तो थोड़ा सा ऑप्शन देखिए यहाँ पे, हाँ यहाँ पे मैंने डायग्राम भी यहाँ पे मेंशन किया यहाँ पे। अब मान लीजिए जैसे कि यहाँ से साउंड यहाँ पे नया घर है तो ये रिफ्लेक्ट होकर यहाँ पे आती है यहाँ पे। ध्वनि तरंग का परावर्तन, ध्वनि तरंग का अपवर्तन, ध्वनि का व्यक्तिकरण या अनुनाद। आंसर क्या हो जाएगा, ध्वनि तरंग का परावर्तन हो जाएगा, मतलब हमें ये सुनाई देती है रिफ्लेक्ट होके, है ना। सो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे।
क्वेश्चन नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे डेंसिटी, जिनको हम घनत्व बोलते हैं। घनत्व की इकाई क्या होती है? केजी मीटर क्यूब होती है, मीटर सेकंड होती है, मीटर क्यूब होती है, KG metre by second square होती है, हालांकि केजी मीटर बाय क्यूब होती है। ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। हालांकि मैंने इस चीज को समझाने के लिए कुछ यहाँ पे पॉइंट मेंशन किया हूँ जो कि काफी एक महत्वपूर्ण होगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं गैस, ये है क्वांटिटी, जैसे कि वॉल्यूम हो गया, ये है यूनिट, ये है सिंबल। सिंबल मतलब किससे डिनोट करते हैं। अब ये यहाँ पे मान लीजिए वॉल्यूम है, जिनको हम क्यूबिक मीटर बोलते हैं यहाँ पे, इनको हम मीटर क्यूब से भी डिनोट करते हैं यहाँ पे। डेंसिटी की बात करें गैस, किलो ग्राम पर क्यूबिक मीटर होता है, जिनको केजी बाय मीटर क्यूब बोलते हैं। और यही क्वेश्चन अभी यहाँ से मैंने सेट किया था यहाँ पे। स्पीड बात करेंगे मीटर पर सेकेंड होता है, जिनको मीटर बाय सेकेंड बोलते हैं यहाँ पे। न्यूटन को KG metre by second square, जिनको हम न्यूटन बोलते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे एनर्जी को गैस जूल बोलते हैं, जिनको KG metre square by second square बोलते हैं, जिनको हम जैसे भी डिनोट करते हैं जूल होता है यहाँ पे यूनिट। एंड प्रेशर का गैस पास्कल होता है, जिनको केजी बाय मीटर स्क्वायर होता है, जिनको हम पी ए पास्कल भी कहते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो डियर इस सब पॉइंट को भी हाईलाइट कीजिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ पे, कोई फिजूल का पॉइंट नहीं मेंशन किया गया यहाँ पे। क्वेश्चन नेक्स्ट देखिए पे आठ क्वेश्चन है, कार्य करने की दर को क्या कहते हैं? तो कार्य करने की दर को गैस यहाँ पे हम शक्ति कहते हैं। एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। बल बराबर कई बार पूछ लेते हैं, एफ बराबर एम में होते हैं, ए इज एक्सीलरेशन और एम इज मास होते हैं यहाँ पे, है ना। हालांकि शायद कुछ पॉइंट मेंशन क्यों किया मैं, हाँ यहाँ पे देखिए कार्य करने की दर को परिभाषित को हम शक्ति कहते हैं यहाँ पे। शक्ति की इकाई जूल बाय सेकेंड होती है, ये भी आप जानकारी रख सकते हैं। अब देखिए कई बार है ना, जैसे कि शक्ति बराबर यहाँ पे देख सकते हैं वर्क डन बाय टाइम होती है, तो न्यूमेरिकल यहाँ से कोई बार क्वेश्चन पूछ लेता है, बेसिक वर्क डन दे दिया जाएगा यहाँ पे, ठीक है, टाइम और आ, मतलब वर्क डन और टाइम दे दिया जाएगा और पूछ लिया जाएगा यहाँ पे पावर क्या होता है, शक्ति क्या होता है यहाँ पे। अच्छा यहाँ पे कुछ पॉइंट और मेंशन क्यों, जैसे कि मैंने बताया था ना कि जूल बाय सेकेंड होती है या वाट भी हम बोलते हैं यहाँ पे, एक एच पी बराबर सात सौ छियालीस होती वाट होती है यहाँ पे। डायमेंशन फार्मूला भी आप यहाँ रख लीजिएगा, ये डायमेंशन फार्मूला काफी एक महत्वपूर्ण होगा यहाँ पे। सो क्वेश्चन नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग बात करेंगे नाइन देखिए पे, मानव शरीर की सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी? थायराइड ग्रंथि होती है, पैराथायराइड ग्रंथि होती है, पिनियल ग्रंथि होती है या इंफ्रा थैलकस ग्रंथि होती है यहाँ पे। हालांकि क्या हो जाएगा, पिनियल ग्रंथि हो जाएगा, हम आपको दिखा भी देंगे। थायराइड ग्रंथि आप लोग सुने, अच्छा सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है हमारे शरीर में? सब छोटा तो पिनियल ग्रंथि बोलते हैं, या करती जानते हैं यहाँ पे, ठीक है, जिनको हम लीवर बोलते हैं, है ना। हालांकि थायराइड ग्रंथि के नमक आयोडीन की कमी के कारण से देखने को मिलती है। ये देखिए ये सबसे छोटा एक मटर का आकार का होता है यहाँ पे। क्वेश्चन दस देखिए यहाँ पे, परमाणु के नाभिक में होता है यहाँ पे, तो ये मान लीजिए परमाणु के नाभिक में क्या होता है यहाँ पे, प्रोटॉन होता है प्लस न्यूट्रॉन होता है, इलेक्ट्रॉन मूव करता है यहाँ पे, इलेक्ट्रॉन पे निगेटिव चार्ज, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज और न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन होता है। तो परमाणु के नाभिक में क्या होता है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉन ऐसे भी कट जाएगा, इलेक्ट्रॉन ऐसे भी कट गया, इलेक्ट्रॉन ऐसे भी कट गया, तीन ऑप्शन तो इलेक्ट्रॉन होगा ही नहीं, कट गया यहाँ पे, बचा क्या प्रोटॉन और neutron, C is correct answer हो जाएगा, है ना।
सो क्वेश्चन गाइस दस था यहाँ पे, इस ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिएगा। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हर रोज हम आप लोग के बीच दस दस क्वेश्चन लेके आते रहते हैं। हमारे ऐप पे डाउनलोड कर लीजिएगा, ऐप पे आपको सारा क्वेश्चन क्लास काफी कुछ मिल जाएगा। Thank you, have a nice day, अपना ख्याल रखें।